नमस्कार, राधे राधे। मैं Sachchidanand Singh kushwah आप सभी को सब परिवार शीतला अष्टमी और बासौडा के इस पावन पर्व की बहुत बहुत बधाई एवं हार्दिक शुभकामनाएं। चैत्र मास में कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को शीतला अष्टमी कहा जाता है। इस दिन शीतला अष्टमी का व्रत रखा जाता है तथा शीतला अष्टमी को बासौडा भी कहा जाता है। माता शीतला के भक्तों के लिए यह पर्व बेहद ही खास होता है। शीतला अष्टमी के दिन पूजा के समय माता शीतला को मीठे चावलों का भोग लगाया जाता है और भोग में लगाए जाने वाले ये मीठे चावल गुड़ व गन्ने के रस से बनाए जाते हैं। खास तौर पर इस दिन माँ शीतला को बासी पकवानों का भोग लगाया जाता है और खुद भी बासी और ठंडा भोजन ग्रहण किया जाता है। बासौडा का यह पर्व रंग पंचमी से शुरू हो जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस अवसर पर पूजा और व्रत करने से रोगों से मुक्ति मिलती है और लंबी आयु का वरदान प्राप्त होता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार इस दिन चूल्हा नहीं जलाया जाता है, बल्कि चूल्हे की पूजा की जाती है। इस दिन व्रत करने से ज्वर, नेत्र विकार, चेचक जैसे अन्य रोगों से छुटकारा मिलता है। शीतला अष्टमी और बासौडा का व्रत रखने से शीतला माता खुश हो जाती हैं और अपने भक्तों को खुशियों का वरदान देती हैं। आप सभी को शीतला अष्टमी और बासौडा के इस पावन पर्व की बहुत बहुत बधाई एवं हार्दिक शुभकामनाएं। हम सब पर माता शीतला की कृपा हमेशा बनी रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ फिर मिलूंगा एक नए वीडियो में। तब तक आप सभी स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय श्री राधे राधे, जय माँ शीतला, जय माता दी।